नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि मीसो एप से 1723 समान आर्डर कैसे किया जाता है जी हाँ दोस्तों आप बिल्कुल साही सुनने हैं आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि Miso app से 1,7,2,3,4,5 समान कैसे order किया जाता है आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ तो चलिए दोस्तो बिना time के वीडियो को सुरू करते हैं उससे पहले आप से बताना चाहूँगा कि अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया न तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बगल में जो बेल आइकन आ रहा हूँ से प्रेस करके आलवाले नोटिपिकेशन पर जरू क्लिक किजेगा इस बीडियो को जादा से जादा अपने मित्रों के साथ पर अपने को सब्सक्राइब करें हैं उसको यहाँ पर सर्ट कर लिए जयसे मैं Skip Plan कंश dislod करना चाहता हूं तो आप यहांपर द हम Deutsche आ गई है तो सब्सुनि आपको समे लेना हो ले सकते हैं फिलाल में मैं एक करती लेना चाहता हूं यहां पर दोस्तों देख सकते हैं जो करती है मेरे को अच्छा लग तो simply मैं इसे order करना चाहता हूँ, तो इसपे हमको click करना होगा, ठीक है, तो यहाँ पर हमको करना क्या होगा, यहाँ पे एक option मिल जाएगा, add to cart का है, तो हम simply add to cart वाले option पर click कर देंगे, यहाँ पे हम अपना size color कर लेगे, और यहाँ पे continue वाले option पर click कर देंगे, ठीक है, तो पर add to cut हो गया, फिर हमको back आना है, back आने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो इस color का कुर्ती है, मैं इसको लेना चाहता हूँ, तो simply मैं फिर से उस पर click करूँगा, और यहाँ पर यह कुर्ती आ गई, फिर से मैं add to cut वाले option पर click करूँगा, फिर मैं इसे L size का लेना चाहता फिर continue वाले option पर click कर दूँगा, फिर हमको क्या करना, back आ जाना, back आने के बाद दोस्तों जो यहाँ पर lash में, जो black color में सो रहा है, मैं उस color का लेना चाहता हूँ, तो मैं उस पर click करूँगा, add to cut वाले option पर click कर दूँगा, और Excel size का लेना चाहता हूँ, Excel पर click करके continue वाले option फिर से मैं back आना चाहूँगा, एक और यहाँ पर कुर्ती आडर करना चाहूँगा, जो सबसे हैं, second नमर पर हम इसे लेना चाहूँगा, तो second नमर पर जो कुर्ती है, उस पर मैंने click कर दिया, फिर से मैं add to cut all lesson पर click करूँगा, मैं इसे add size का लेना चाहता हूँ, तो continue all lesson पर फिर click कर दूँगा फिर मेरा यहाँ पर address आ जागा मैं back आउंगा ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों मैंने चार समान को अपने काट में add कर लिया है ठीक है अब दोस्तों बता दू अगर आप एक ही seller का अगर समान लेते हैं मतलग एक ही seller से कई अगर समान लेते हैं तो आप एक ब reality है मैं उसी को बताऊंगा जैसा कि यहाँ पर देख पा रहा है मैं नीचे अगर आऊंगा तो यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे और भी यहाँ पर product है अगर मैं आन लीजे मैं इसे लेना चाहता हूँ अगर मैं इस पर click करके यहाँ पर add to cart वाले अगर option पर click करूंगा तो ए अगर आप एक ही seller का यहाँ पर अगर मतलब product लेना चाहते हैं तो उसे add to cart में click कर लिजे फिर उपर जो cart का आफसान है इस पर click करना होगा इस पर click करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर जीतनी भी मतलब चार है ना तो चारों का यहाँ पर total rate दिखा रहा रहा पर click कर देना है तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं जो मेरा order है place हो चुका है यहाँ पर चार कुर्ती में order कर लिया हूँ तो दोस्तों इस प्रकार से आप order कर सकते हैं लेकिन ऐसा नहीं है कि आप कई reseller का एक साथ product को order कर पाए ऐसा दोस्तों मीसों में कोई भी system कोई भ अब अब इसमें कोई ऐसा आपसान आएगा तो मैं जरूर आपको बताऊंगा तो दोस्तों आते करतों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा